हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में ही हम Analysis करेंगे relianceindustries का। हम इसका जो Analysis करेंगे वो हम swing trading पर्पस के लिए और इंट्राडे पर्पस के लिए दोनों के लिए करेंगे। देखते हैं इसमें कैसा chart पैटर्न बन रहा है, क्या क्या एस्पेक्ट्स इसमें बन रहे हैं, कहाँ पर बाइंग सेलिंग आ सकती है, तो इन चीज़ों के ऊपर हम बात करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इसका डे का जो chart है वो क्या कह रहा है। तो यहाँ पर एक चीज़ तो हमें क्लियर हो रही है कि ये अपने एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग resistance के पास खड़ा है स्टॉक। ये देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट इसका resistance है। पहले जो कि एक सपोर्ट थी, अब वो resistance बना है। और कितनी बार का resistance है ये, फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। यानी कि अब यहाँ पर अगर एक ब्रेकआउट होना तो मतलब हमारा एटलीस्ट यहाँ तक का टारगेट आसानी से आ जाना, यानी कि लगभग लगभग 2490 से लेके 2500 के अराउंड का टारगेट वो हमें मिल जाना चाहिए। तो इसको Analysis कैसे करेंगे, सिंपल सी बात है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग resistance के पास है, काफ़ी अच्छी कैंडल भी कल वाली बनी है। तो अगर यहाँ से हमें एक अच्छा ब्रेकआउट मिल जाए तो हमारे नेक्स्ट टारगेट्स क्या हो सकते हैं। तो अगर हम बात करें डे के अकॉर्डिंगली या फिर अगर हम swing trading के, के पर्पस के लिए करें तो चौबीस सौ इक्यानवे हमारा पहला टारगेट होगा और इसके बाद हमारा जो पच्चीस सौ अट्ठावन है वो दूसरा टारगेट होगा। तो ये जो दो टारगेट है ये हमारे एज पर अगर हम swing trading Analysis करें तो उसके अकॉर्डिंगली ये टारगेट निकल कर आ रहे हैं। लेकिन अगर हम बात करें इनको स्विंग, अ, इंट्राडे पर्पस के लिए तो वो हम चेक कर लेते हैं। पहले हम सभी chart को हटा देते हैं। हम पहले चलते हैं इसके 50 मिनट chart के ऊपर। 50 मिनट chart क्या कह रहा है, तो 50 मिनट chart यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर भी क्लियर है जो वन डे के chart के ऊपर हो रही है कि ये एक स्ट्रॉन्ग resistance के पास है 15 मिनट के चैनल के अकॉर्डिंग भी। तो यानी कि 15 मिनट का जो हमारा chart है उसके ऊपर भी सेम resistance ही 2425 ही है। लेकिन यहाँ पर अभी एक चीज़ काफ़ी इंटरेस्टिंग दिख रही है, वो क्या है, वो है कि यहाँ पर एक चैनल ब्रेकआउट हुआ हुआ है। अगर आप इस चीज़ को ध्यान से देखें, मैं इसको थोड़ा chart को बड़ा कर देता हूँ, तो यहाँ पर हुआ है एक चैनल ब्रेकआउट, ये देखिए यहाँ पर, और नेक्स्ट है ये हमारा यहाँ, ये देखिए ये हमारा चैनल है। चैनल मतलब एक ही सीध में स्टॉक जा रहा था ऐसे। ये काफी बढ़िया हमारा एक चैनल बन रखा था पहले कुछ दिनों से। लगभग ये चैनल बनना स्टार्ट हुआ था 19 तारीख से लेकर, सॉरी, हाँ, 19 तारीख से लेकर सताईस अट्ठाईस तारीख तक एक चैनल बना। चैनल के बाद अब हमें एक मिला ब्रेकआउट, और ब्रेकआउट काफी अच्छा हुआ। कल को ब्रेकआउट 28 तारीख को ब्रेकआउट हुआ था, तो वो वाला जो ब्रेकआउट है वो काफी उसने काम किया और अपना जो resistance है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वहां तक ये गया।
तो सिंपल सा अभी हमारे पास जो टारगेट क्या आ रहे हैं, टारगेट अगर हम 15 मिनट के chart के ऊपर देखें तो 2425 ऑफ कोर्स एक स्ट्रॉन्ग resistance है। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट टारगेट आ रहा है 15 मिनट के chart के अकॉर्डिंगली, वो हमारा एक टारगेट आएगा 2436। इंट्राडे की बात हो रही है तो क्योंकि इंट्राडे में जो टारगेट्स है वो हमेशा छोटे रहते हैं, और 2448, और अगर ये लगा, क्योंकि देखिए ये भी एक स्ट्रॉन्ग resistance है, तो 2448 या 2450 एक स्ट्रॉन्ग resistance का पार्ट प्ले कर सकता है। और उसके बाद जो हमारा टारगेट आएगा लगभग चौबीस सौ तिरसठ के अराउंड जो टारगेट है वो हमारा निकल कर आ सकता है। तो काफी अच्छा ये ब्रेकआउट, चैनल ब्रेकआउट जब भी होता है तो उसके बाद की मूव है वो काफी फास्ट आती है। तो इसका एक बार पांच मिनट के chart के ऊपर, हाँ परफेक्ट, देखिए यहाँ पर अस-, असली चीज हमें पता चल रही है कि पांच मिनट का जो chart है हमने लगाया है कितना बढ़िया इसमें चैनल बनता गया। यहाँ से देखिए स्टॉक गिरा, थोड़ा सा कंसोलिडेट गया और गिरा, उसके बाद फिर इसने रेंज बनाई, रेंज को हम जिसको हम यहाँ पर चैनल ब्रेकआउट कह रहे हैं। चैनल ब्रेकआउट यहाँ पर काफी अच्छा हुआ है, यहाँ पर हुआ ये 19 तारीख से स्टार्ट हुआ, पांच मिनट की कैंडल्स के ऊपर काफी अच्छा, कहीं भी ये सस्टेन नहीं कर पाया। अगर यहाँ पे ध्यान से देखें तो यहाँ पर सस्टेन हुआ ही नहीं, सस्टेन नहीं हुआ। अब देखिए जहां पर अगर हम 24 तारीख की बात करें तो इसके ऊपर जरूर ये ओपन हुआ, लेकिन उसके बाद फिर दोबारा ये रेंज के अंदर आ गया और रेंज के अंदर ही काम करता रहा। इसी वजह से Nifty भी पिछले कई दिनों से रेंज में ही चल रही थी, क्योंकि Nifty रिलायंस है जो वो Nifty का सबसे बड़ा हैवी वेट है। जब तक रिलायंस काम नहीं करेगा Nifty नहीं चलेगी, जब तक HDFC bank काम नहीं करेगा तब तक Banknifty नहीं चलेगी। रेंज में था ये प्रॉपर स्टॉक, जिसकी वजह से Nifty में बात नहीं बनी। लेकिन जब 28 तारीख को इसमें ब्रेकआउट आया तो Nifty भी, अगर आपने ध्यान दिया होगा तो Nifty में भी काफी अच्छा बूम आया था। तो ध्यान रखने वाली सबसे बात मेन चीज ये है कि स्टॉक है काफी बढ़िया, पहले एक चैनल में चल रहा था, अब चैनल को इसने ब्रेकआउट दे दिया और अभी अपने स्ट्रॉन्ग resistance के पास चला गया है। तो इसकी स्ट्रेटेजी बहुत ही सिंपल सी है कि ये जो चैनल है, अगर यहाँ पर ये जो resistance है कल दोबारा इसकी फ्लैट ओपनिंग हो, यानी कि ट्यूसडे को, इसके आसपास थोड़ी देर सस्टेन करे और उसकी जो, अ, इससे पीछे वाली जो कैंडल होगी उसको तोड़कर अगर ऊपर को जाए तो हम इसमें बाइंग करेंगे। दोबारा समझते हैं, ये स्टॉक अपने स्ट्रॉन्ग resistance के पास है, इसमें क्या सिनेरियो हो सकता है। पहला सिनेरियो ये हो सकता है इसके आसपास ही ओपन हो, यहाँ तो इसके नीचे हो तो 25-30 मिनट सस्टेन करे और यहाँ पर एक ब्रेकआउट दे, तो हम यहाँ एक, एक, अ, चौबीस सौ सैंतीस से चौबीस सौ सैंतालीस के टारगेट के लिए अचीव कर सकते हैं। अदरवाइज अगर ये स्टॉक मान लीजिए गैप अप होता है, यहीं कहीं ओपन होता है, तो हम वेट करेंगे इसका एक बार यहाँ पर एक बार रीटेस्ट करें अपने आप को। यहाँ पर अगर रीटेस्ट करेगा तो यहाँ पर रीटेस्ट करने का मतलब ये होगा कि जब ये यहाँ स्टॉक जाएगा तो हम इसको ब्रेकआउट मानेंगे और यहाँ से हम चौबीस सौ सैंतालीस से चौबीस सौ तिरसठ का जो टारगेट है वो हम इसके बारे में सोच सकते हैं।
सिंपल सा सिनेरियो है, यहाँ पर यहाँ ओपनिंग हो, फ्लैट ओपनिंग हो, इसके बाद यहाँ पर ब्रेकआउट दे तो हमारे ये दो टारगेट आ रहे हैं। लेकिन अगर यहीं कहीं ओपन होता है हम वेट करेंगे इसका रीटेस्ट करने की, यहाँ पर कोई अच्छी डोजी कैंडल बन जाए या फिर हैमर कैंडल बन जाए, फिर दोबारा जब यहाँ पे आए और यहाँ पर ब्रेकआउट दे तो उसके बाद की जो पोजीशन है वो और भी ज़्यादा फास्ट होगी। तो आई होप दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को कमेंट लाइक शेयर जरूर किया कीजिए, इससे मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिलता रहता है और आने वाले टाइम में मैं आपके लिए और भी अच्छी वीडियोस लेकर आता रहूंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम अगली वीडियो में।